सतनाम सत साहिब। दोस्तों, हम लोग जो है सभी धर्मों में ध्यान साधना की जाती है, जिसको इस्लाम धर्म में इबादत करना कहते हैं। इबादत के साथ तस्बीह यानी किसी भी पवित्र वाक्य का जाप करना है मन ही मन, माला फेरना है, सांसों की माला फेरनी है, यानी सांसों के अंदर ही माला का चलाना है। इसी ध्यान योग को ईसाई धर्म में मन फिराव वाली प्रार्थना कहते हैं। ईसा मसीह शाम के समय एकांत में जंगलों में जाकर मन फिराव वाली प्रार्थना करते थे और मोहम्मद साहब भी मक्का के पवित्र पर्वत की गुफा में एकांतवास किया था, तब वह वहाँ इबादत करते थे और अर्थात मन को एकाग्र करते थे। ध्यान में भी यही उपरोक्त मन को, यानी उपरोक्त जो क्रिया है मन को एकाग्र करने की, नाम जप के द्वारा ध्यान में बैठ करके, तो उसमें क्या है, मन को एकाग्र किया जाता है। ध्यान के साथ मंत्र जाप या नाम जाप भी किया जाता है और अन्य क्रियाएं भी इसके साथ साथ चलती हैं। लेकिन हम लोग अज्ञानता के कारण एक चीज़ को अपना लेते हैं और दूसरी को छोड़ देते हैं, जिससे कि हमें अभिष्ट परिणाम या पॉजिटिव परिणाम नहीं मिल पाता है। लेकिन हम लोग धर्म के नाम पर इतने कट्टर हो गए हैं सभी कि अगर हिंदू सुबह ध्यान सूर्य की ओर मुख करके करते हैं और शाम के समय सूर्य के विपरीत अर्थात पूर्व दिशा में ही करके करते हैं, जबकि हिंदू धर्म में भी यही बताया गया है कि सुबह जिधर सूर्य होता है उधर ही मुख करके सुबह शाम जिधर मान लो सुबह यदि पूरब की ओर सूर्य है तो सुबह के समय पूरब की ओर मुख करें, और यदि शाम के समय पश्चिम की ओर सूर्य है तो हम शाम के समय अपना मुख पश्चिम की ओर करें। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हम सुबह शाम पूरब की ओर ही मुख करते हैं। ठीक ऐसे ही इस्लाम धर्म में भी किया जाता है, वह सुबह और शाम को पश्चिम की ओर मुख करके इबादत करते हैं, नमाज पढ़ते हैं। जबकि कुरान शरीफ में बहुत सी आयतें हैं जहाँ पर यह लिखा गया है कि हमें जो है प्रातः व संध्या को सूर्य को आधार मानकर नमाज या इबादत करनी चाहिए। इसी तरह इस्लाम धर्म में शाम को इबादत या नमाज जब सूर्य पश्चिम में होता है तब सूर्य की ओर मुख करके करते हैं और सुबह को भी सूर्य के विपरीत पश्चिम की ओर मुख करके करते हैं। यानी हमने विरोध के कारण, आपसी विरोध के कारण, अपने को अलग पहचान बनाने के कारण ऐसा किया है।
विरोध के कारण दिशाएँ भी बांट ली हैं, हिंदुओं ने भी और मुस्लिमों ने भी, जबकि ध्यान योग व इबादत करने का सही तरीका सुबह को सूर्य की ओर मुख मुख आपका होना चाहिए सभी का, चाहे किसी भी धर्म का हो, और शाम को पश्चिम की ओर मुख करके करनी चाहिए, चाहे वह किसी भी धर्म का हो। इसलिए दोस्तों, सही मार्ग व सही तरीके को अपनाएँ और पॉजिटिव परिणाम निकलता है। देखिए कुरान शरीफ में क्या कहा है, अलिफ लाम मीम एक सूरा अल बकरा का आयत नंबर 155, वो सॉरी 115 पर आप देखें, और पूर्व और पश्चिम अल्लाह ही के हैं, यानी पूरब भी अल्लाह का है और पश्चिम भी अल्लाह का है। तो जिस ओर भी रुख करो उसी ओर अल्लाह का रुख है, यानी जिस तरफ भी तुम जो है इबादत करो उसी तरफ अल्लाह विराजमान है। निसंदेह अल्लाह समय वाला और जानने वाला है, वह सब कुछ जानता है। तो फिर आगे भी कुरान शरीफ में कहा है, मैं स युक्लु दो सूरा अल बकरा की आयत है 177 और पेज नंबर उनतालीस पर है। नेकी और वफादारी यह नहीं है, यानी नेकी और वफादारी अल्लाह के प्रति यह नहीं है कि तुम कि बस तुम अपने चेहरे पूर्व या पश्चिम की ओर कर लो, बल्कि वफादारी उनकी वफादारी है जो अल्लाह पर अंतिम दिन के लिए ईमान लाए हैं। यानी पूर्व और पश्चिम करने से मतलब यानी हम अल्लाह के प्रति वफादार नहीं है, बल्कि असली वफादारी यह है कि हम अपने पूर्ण ईमान से उस मालिक की तस्बीह करें। आगे भी कुरान शरीफ की एक आयत है, तिलकरुसुलु तीन सूरा है आले इमरान की आयत सत्रह पर एक देखिए क्या लिखा है, और रात की अंतिम घड़ियों में अपने गुनाह की क्षमा चाहने वाले, यानी रात की अंतिम घड़ी कब होती है? सूर्य उदय से ठीक पहले। हिंदू धर्म में भी यही कहा जाता है कि सूर्य उदय होने से ठीक पहले ध्यान योग करना है। ऐसे ही यहाँ पर कहा है कि रात की अंतिम घड़ियों में अपने गुनाहों की क्षमा चाहने वाले, यानी रात की अंतिम घड़ी यानी सूर्य उदय से पहले हमें तस्बीह और इबादत करनी है। आगे भी कुरान शरीफ में लिखा है, वह ईज़ा समीउ सात सूरा अन आमी की आयत है बावन पर आप देखें, और जो लोग अपने रब को प्रातःकाल और संध्या समय पुकारते रहते हैं, चाहते हैं, तस्बीह करते हैं, इबादत करते हैं, यानी इबादत के साथ मंत्र जाप या नाम जप करते हैं, अल्लाह के नाम का सिमरन या जिक्र करते हैं अपनी सांसों रूपी मालाओं के द्वारा।
तो प्रातःकाल और संध्या समय पुकारते रहते हैं, चाहते हैं कि उसकी प्रसन्नता प्राप्त हो, यानी ये चाहते हैं कि हम अल्लाह को मना लें, इसलिए इबादत व प्रार्थना करते हैं। आगे भी कुरान शरीफ की एक आयत है, कालल मैं लव नौ पार्ट पर है, सूरा अनफाली की आयत 205 पर आप देखें, अपने रब को प्रातःकाल यानी सूर्योदय होने से पहले और संध्या के समय यानी सूर्य अस्त होने से पहले याद किया करो, अपने जी में गिड़गिड़ाते। देखिए यहाँ पर क्या कहा, हमें तस्बीह कैसे करनी है, अपने जी में करनी है, गिड़गिड़ाते हुए, यानी अपने मन में ही करनी है, गिड़गिड़ाते हुए और डरते हुए, यानी वह मालिक सब कुछ जानने वाला है और सब कुछ करने वाला वही है। और धीमी आवाज़ के साथ, यानी मन आपकी आवाज़ बाहर नहीं आनी चाहिए। और जो लोग ऐसे तस्बीह करते हैं माला के और बाहर मुंह से बोलकर बोलते हैं तो वह मान्य नहीं होगी। तो क्या कहा, धीमी आवाज़ के साथ, और उन लोगों में से न हो जाओ जो अचेतावस्था में पड़े हुए हैं, यानी जिन्हें इस मार्ग का अभी पता ही नहीं है, जो ईमान नहीं लाए हैं, जो मोमिन नहीं हुए हैं, उनमें से तुम अलग हो और सुबह शाम तस्बीह करो इबादत के साथ में, यानी मन को एकाग्र करके, जो कि ध्यान साधना ही होती है। अगा अब जो है आगे भी कुरान शरीफ में लिखा है, वह माँ उबरियू तेरह पार्ट है, सूरा है रईदी और इसकी आयत है पंद्रह पर आप देखें, आकाश और धरती में जो कोई भी है, यानी आकाश और धरती में जो कोई भी, अर्थात चाहे वह हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, कोई भी व्यक्ति हो, जो क्या कहा, कोई भी है, स्वेच्छापूर्वक अथवा अनिच्छापूर्वक उसी को सजदा कर रहा है, और उनके साए भी प्रातःकाल, यानी उन व्यक्तियों के जो रूह है, यानी हमें रूह के द्वारा, अपनी आत्मा के द्वारा उसको पुकारना है, उसका नाम जप करना है, उसमें मिलाना है अपनी रूह को। तो क्या कह रहे हैं, उनके साए भी प्रातःकाल और संध्या के समय में, यानी उस मालिक की तस्बीह करो प्रातःकाल और संध्या के समय में, यानी आपकी रूह भी, आपका साया भी जो है उस मालिक की तस्बीह करे। आगे आगे भी कुरान शरीफ में लिखा है, उतलू मा उही यह इक्कीस पार्ट है, सूरा रूमी है, इसमें आयत नंबर सत्रह पर है। तो अब अल्लाह की तस्बीह करना है, यानी अब अल्लाह की तस्बीह करना है इबादत के साथ, अर्थात सांसों में उस रब के नाम का सिमरण या जिक्र करना है। जबकि तुम संध्या करो और जब सुबह करो, यानी जब सूर्य अस्त होने से पहले जब संध्या करते हैं, हिंदू धर्म में भी संध्या होती है और इस्लाम धर्म में भी कहा गया है, जब तुम संध्या करो तब उसकी तस्बीह करो, अर्थात मन ही मन मंत्र जाप करो बिना आवाज़ के, और सुबह करो, सूर्य उदय होने से पहले करो। आगे भी कुरान शरीफ में लिखा है, वह मयकनूत बाईस की आया सूरा है अहज़ाबी और आयत नंबर बयालीस पर देखें। और प्रातः समय और सायंकाल उसकी तस्बीह करते रहो, यानी प्रातःकाल प्रातःकाल यानी सूर्योदय होने से पहले और सायंकाल यानी सूर्यास्त होने से पहले क्या करना है? इबादत के साथ तस्बीह करना है, अर्थात मन ही मन जो रब का नाम का ज़िक्र करना है। अब आगे भी कुरान शरीफ में है सुबह नल्लजी पार्ट पंद्रह, सूरा बनी इसराइल की आयत सेवेंटी एट है। इसमें साफ किया गया है कि कैसे हमें किस समय करना है। नमाज कायम करो सूर्य के ढलने के आधार पर, यानी नमाज कायम करो या तस्बीह या इबादत कायम करो सूर्य के ढलने के आधार पर, रात के छा जाने तक, यानी जब सूर्य अस्त हो रहा हो उस समय हमें मंत्र जाप करना है, नाम जप करना है। ऐसे ही हिंदू धर्म में भी कहा जाता है। ठीक सेम विधि है, सेम प्रोसेस है, लेकिन हम लोगों ने अज्ञानता के कारण आपस में अपने आप को बांट लिया है। तो क्या कह रहे हैं कि सूर्य के ढलने के आधार पर रात के छा जाने तक और फज्र के कुरान की भी पाबंदी करो। निसंदेह प्रातःकाल, निसंदेह प्रातःकाल फज्र का कुरान पढ़ना हजूरी की चीज़ है। यानी यही जो है, जो एक मोमिन के लिए है, जो अपने रूह को अल्लाह में मिलाने के लिए किया जाता है, ध्यान साधना, इबादत, प्रार्थना करना है, तो यही एक मुख्य आधार है। हमें सूर्य अस्त होने से पहले तस्बीह करनी है इबादत के साथ, और हमें सूर्य उदय होने से पहले भी तस्बीह करनी है प्रातः काल में इबादत के साथ। ऐसे ही ठीक हिंदुओं में भी होता है कि हमें, हम ध्यान साधना करते हैं सूर्य उदय होने से पहले पूरब की ओर मुख करके, और शाम के समय सूर्य अस्त होने से पहले पश्चिम की ओर मुख करके प्रार्थना या इबादत या ध्यान साधना करनी है। तो हिंदुओं को भी सुबह, हिंदू और मुसलमानों को दोनों को सुबह सूर्य उदय होने से पहले पूरब की ओर मुख करना चाहिए, और शाम को हिंदू हो या मुसलमान या कोई भी हो, उन्हें जो है पश्चिम की ओर मुख करके, यानी जब सूर्य अस्त होने से पहले पश्चिम की ओर मुख करके ध्यान साधना इबादत करनी चाहिए। तो यही एक सच्चाई है दोनों धर्मों में। हमें क्या करना है, हमें जो है ज्ञानता का नाश करना है, ध्यान साधना इबादत करनी चाहिए, जिससे कि हम उस मालिक को अपने ही शरीर के अंदर मिल सकें या मिला सकें। सतनाम सत साहिब।